कि अलो दोस्तों नितिन फोटोग्राफी में आपका एक बार फिर से स्वागत हैं और मेरा नाम है नितिन आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे हम फोटोशॉप में हेर्स कट करते हैं बैग्राउंड से तो यह बहुत ही काम की चीज है हम जब कभी भी वेडिंग एलबं डिजाइन करते हैं या वेबर डिसाइन करते हैं प्राफिश कका कारते हैं तो फिर हमें एरा ज कट करने की जरुरत पाड़ती है तो आई हम시면 आज तो सबसे पहले चलते हैं हम यहां पर अपने कम्प्रूटर पर यहां मैंने फोटोशॉप ओपन कर रखा है अल्रेड़ी हम यहां पर एक इमेज ओपन कर लेते हैं यहां मैंने इमेज ओपन कर लिया एक फोटोशॉप में इस तरह आप देख सकते हैं लेयर बैग्राउंड लेयर दिख रही है हमें और लेयर के बाद में चैनल ऑप्शन दिख रहा है और पार्ट दिख रही है तो हमें चैनल ऑप्शन पे चलना है यहां पर आप चार टाइप के लेयर देख सकते हैं अलग अलग आड़ग भी है रेड है ग्रीन है ब्लू है ब्लू में हमें इमेज ज्यादा दार्क दिख रही है और डेतेल्स भी जादा नजार आ रही है as compare to blue layer green में आप देखेंगे light जादा है image में और details भी कम नजर आ रही है इसलिए हम blue वावे layer पर काम करेंगे तो अब हम यहाँ पर blue layer की एक duplicate layer बना लेते हैं duplicate layer बनाने के लिए आपको करना क्या होगा इसे just drag and drop करना होगा new layer पर इस तरीके से आपकी blue copy एक बन जाएगी दूसरी अब हम इसे जो image दिख रही है यहाँ पर जितना भी area हम इसे पूरा black कर देते हैं और black करने के लिए हम level और curve menu का use करेंगे तो आईए चलते हम image menu पर यहाँ से adjustment पर और curve पर चलते हैं कि यहां पर आप देख सकते हैं जो है black side है डार्क वाला area हम राइट साइड पर slide करेंगे तो इमेज जो है पीछे हमारी डार्क हो जाएगी और इसे थोड़ा सा हम यहां से भी डार्क कर लेते हैं कि और वाइट कलर को हम थोड़ा सा कि स्लाइट करते हैं और ओके कर देते हैं अब हम चलते हैं फिर से इमेज ऑप्शन पर और एड्जस्मेंट इस टाइम हम लेवल सेलेक्ट करेंगे लेवल और यहां से ब्लैक वाले स्लाइट को हम राइट साइट पर स्लाइट करेंगे तो इमेज जो है डार्क हो रही है ब्लैक हो रही है और वाइट कलर को हम लेफ्ट साइट पर स्लाइट करेंगे इससे वाइट कलर क्या होगा हाइलाइट होगा और ब्लैक से ब्लैक कलर जो है डार्क होगा इमेज का और से हम दोनों को एड़्जस्ट कर सकते हैं इस तरीके से तो यह काफी हेलफुल है सेलेक्शन के लिए अब हम इसे ओके कर देते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं जो है इमेज में कुछ पोर्षन वाइड कलर का भी बाकी है जो पूरी तरह से ब्लेक कलर नहीं हुआ है तो इ और यहां पर blue copy layer पर हमें Click करना होगा अब आप SEE flipping आसा को आप सकते हैं सारा प्लेक कलर जो दीख रहा है वह सेलेक्शन हो गया और चलते है हम लेयर मेनू पर चलते हैं यहां पर हम you put करते हैं तो आपको इमेज को इस तरीके से दिखेगी जहां पर भी ब्लेक कलर था वहां पर हमें ट्रांस्परेंट बैग्राउंड दिख रहा है कि तो हम इसे देखने के लिए क्या करेंगे आप इमेज मेनू पर चलते हैं और एड़्जस्मेंट पर और फिर इन वाट पर कि यहां बॉड़ी में भी हमें सेम क्लॉथ में भी हमें सेम प्रॉब्लम आ रही है बैग्राउंड यहां पर हमें दीख रहा है तो आईए हम इसे करेक्ट करते हैं कि सबसे पहले मैं थोड़ा सा इमेज को लिटल बिट जूम कर लेता हूं और इसे हम वापस कर देते हैं जो कि Obamomi लगाया हुआ उससे हमें अल्टर बटन प्रेस करके क्लिक पर न अब आप Amaam अब हम देख सकते हैं यहां पर लिए हम देख सकते हैं तो इससे हम पहले बैग्राउनस है हम पहले कर लेते हैं बलैट करने के लिए हमें करना क्या होगा ब्रस्यांस इसirkelve फोर ग्राउंड कलर जो है ब्लैक रख लेंगे और जो भी वाइट कलर हमें दीख रहा है वहाँ पर हम पेंट कर देंगे कि इस तरीके से और इसकी आपको अंड्रेड रखना है ताकि जल्दी आपका जो है ब्लैक कलर फिल हो जाए अगहिए ब्रस्का साइज में दोड़ा सा बढ़ा लेता हूं आप यहाँ से भी बढ़ा सकते हैं और हाडनेस यहां से भी कम जादा कर सकते हैं कि यहां पर हमारी इमेज जो है सारी ब्लैक हो चुकी है अब हम इसे फिर से वापस लाने के लिए क्या करते हैं अल्टर बटन होल्ड करके रखते हैं अपने keyboard से और इस पर क्लिक करते हैं तो आप फिर से background जो हम देख सकते हैं transparent हम इसे image को वापस लाते हैं फिर से image menu पर जाके adjustment पर जाना है और invert हमें select करना है तो friends आप देख सकते हैं यहां पर जो हमें इसके पहले problem आ रही थी model के face पे जो transparent background हमें देख रहा था वह अभी नहीं देख रहा है है नीचे cloth पे भी नहीं दिख रहा है काफी अच्छे तरीके से यहां पर कट हो चुका है background से hair तो इस तरीके से आप hair जो है cut कर सकते हैं तो हम इसे save कर देते सबसे पहले कि जहां पर भी आपको save करना है कर सकते आप मैं desktop पर कर देता हूं अभी hair cutting के से ओ आप इसे PSD में या फिर PNG में करेंगे तो यह एस इस रहेगी अदर्वाइस JPG में करेंगे तो कुछ काम का नहीं रहेगा यह इसमें आप PNG में करेंगे या फिर पीस्टी में करेंगे तो आप background चेंज कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले और लाइक करना ना भूले और अपने फ्रेंड्स को जरूर सेयर करें थैंक यू पर वाचिंग दिस वीडियो बाए बाए